वेल्कम बैक टू सेफीज किचिन आज हम बनाने चा रहे हैं दही बड़े इमली की सौट बनाने के लिए एक कप इमली को दो कप गरम पानी में एक घंटे के लिए भीगो के रख देंगे इमली के पल्प को अच्छे से चान लिया है एक पैन में एक चमच तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे अब इसमें एक चमच जीरा डाल कर उसे भूल लेंगे अब इसमें इमली का पल्प टाल लेंगे अब इसमें देल्ड कप गुर्ड डाल लेंगे गुर्ड को मेल्ट होने तक अच्छे से पका लेंगे अब इसमें आज़ा चम्मच काली मिल्च आज़ा चम्मच सौट नमक फूट कलर आज़ा चम्मच लालमिट आज़ा चम्मच चाट मसाला आज़ा चम्मच हींग और एक चम्मच जीरा पॉडर अब इसे गाड़ा होने तक पका लेंगे अब इसमें किश्मिश और खल्बूजे के बीच डाल लेंगे सौट तयार हो गई है अब इसको थंड़ा होने के लिए दख देंगे और यह थंडियों के और गाड़ी हो जाएगी हरी चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए धनिया, पौदीना, बरफ, साथ साथ हरी मिल्चे, एक इंच, अदरक, एक नीबू, एक पूरा लसन, नमक और काले नमक अब इसे मिक्सर में डाल कर पीस लेंगे चटनी को अच्छे से पीस लिया है दही बड़ो के बड़ो के लिए एक कप उड़त की डाल और आदा कप मूम की डाल को दो घंटे पानी में भिगो लिया है और अब इसे पीस के इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे अब इसमें एक इंच अद्रक और दो से तीन हरी मिर्चे डाल लेंगे अब इसमें आधा जम में जीरा और नमक डाल कर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी में नमक और हिंग डाल कर उसे मिक्स कर लेंगे तेल करम हो गया अब इसमें बड़ों को फ्राई कर लेंगे दरी बड़ अच्छे से फ्राई हो गया अब इसे हींक के और नमक के पानी में डाल लेंगे दरी बड़ों के मसाले के लिए चार चमच हींक 15 से 20 काली मिर्चे एक चमच धनिया एक चमच लाल मिर्च एक चमच काला नमक एक चमच चाट मसाला और एक चमच हींक ले लेंगे जीरे को रोस्ट कर लेंगे जीरा रोस्ट हो गया अब इसमें बागे सारे मसाले डाल कर भी उन्हें रोस्ट कर लेंगे और फिर उन्हें दर्दरा पीस लेंगे आज़ा किलो धरी में दो चम्मा चीनी और नमक डाल कर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जूआ अब टूआ है झाल बाल कर दो अच्छे सारे नहे प्रड़ाब लेंगे तो लेक्षण अच्छे उन्हें रोस्टे बाल कर दो अब्दाई प्रड़ा बाल कर दो अबाल कर दोड़ाबगे दही बड़ बनकर तयार हो गए वीडियो अच्छ लगए हो तो लाइक करिएगा शेर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा